नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में मैं आप लोग को दिखाऊंगा रिलेटिव एडवर्ब और रिलेटिव प्रोनाउन में क्या अंतर है। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बताने वाला हूँ रिलेटिव प्रोनाउन का यूज कैसे करते हैं। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करके पूरा देखें, जो कि आप लोगों को आज के बाद कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगी रिलेटिव प्रोनाउन के यूज में या फिर रिलेटिव एडवर्ब के यूज में। तो आइए इस वीडियो को और आगे बढ़ाते हैं। देखिए, रिलेटिव प्रोनाउन वो प्रोनाउन जो किसी नाउन के बारे में और अधिक जानकारी दे या दूसरे कथन से नाउन या प्रोनाउन का संबंध बताए, उसे रिलेटिव प्रोनाउन कहते हैं। जैसे नीचे देखिए, ये वही आदमी है जिसकी मैंने कल मदद की थी। This is the man whom I helped yesterday. अब देखिए, रिलेटिव प्रोनाउन की लिस्ट ये रही। हु का यूज करते हैं हम जो के सेंस में किसी व्यक्ति के लिए, whom जो के सेंस में इसका भी यूज करते हैं किसी व्यक्ति के लिए, विच मतलब जो फॉर नॉन लिविंग थिंग्स और एनिमल्स के लिए यूज कर सकते हैं, व्हाट मतलब जो या जो कुछ नॉन लिविंग थिंग्स और थॉट्स के लिए, डैट मतलब जो, डैट का यूज काफी ज्यादा होगा, ये सबसे ज्यादा यूज होता है डैट का, वो मैं बताऊंगा किस प्रकार से। हुज मतलब जिसका या जिसके या जिनके के सेंस में यूज करते हैं। देखिए, ये वही आदमी है जो सब्जी बेचता है, अगर हम इस प्रकार से कहें this is the man who sells vegetables, तो क्या यहाँ पर हम whom का यूज कर सकते हैं who की जगह? तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? देखिए, this is the man who sells vegetable, ये वही आदमी है जो सब्जी बेचता है। तो who से हम सब्जेक्ट का पता लगाते हैं, इसलिए जो के सेंस में हम who का यूज जहां पर करेंगे वहां पर whom का नहीं कर सकते। Who का प्रयोग हम वही करेंगे जहां सब्जेक्ट ना हो। जैसे इस वाक्य में है this is the man who sells vegetable. अब देखिए, इस वाक्य को दो भागों में बांटते हैं। देखिए, पहला सेंटेंस बनाइए, दिस इज द मैन, ये वही आदमी है, सेल्स वेजिटेबल। तो यहाँ पर कोई सब्जेक्ट नहीं है। जब सब्जेक्ट नहीं है तो हम इसे जोड़ने के लिए who का यूज करेंगे। मतलब दूसरे वाक्य में कोई सब्जेक्ट मतलब करता नहीं है, तो हम दोनों वाक्य को जोड़ने के लिए सब्जेक्ट के स्थान पर या हम कह सकते हैं मेन वर्ब से पहले who का ही प्रयोग करेंगे। तो ये सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है, ये वही आदमी है जो सब्जी बेचता है। This is the man who sells vegetables. लड़की जो खाना बना रही है उसकी बहन है, या फिर हम कहें खाना बनाने वाली लड़की उसकी बहन है। तो हम इस प्रकार से बनाते हैं, the girl who is cooking is his sister. आप कहें कि ये कैसा सेंटेंस है, यहाँ पर कोमा लगाया, फिर यहाँ पर कोमा लगाया, फिर इज से यहाँ से शुरू हो गया। तो इस प्रकार के सेंटेंस भी बनाए जाते हैं इंग्लिश में, आप लोगों को पता होना चाहिए। देखिए, तो इस वाक्य में who is cooking कोई प्रश्न नहीं है, कहीं ये मत समझना कि कौन खाना बना रहा है, who is cooking, यहाँ पर ये कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा, ठीक है, बल्कि ये नॉन डिफाइनिंग रिलेटिव क्लॉज है जो लड़की के बारे में कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है। जैसे नीचे देखिए, लड़की जो खाना बना रही है उसकी बहन है, ठीक है, the girl who is cooking is his sister. तो आप इस वाक्य को इस प्रकार भी बना सकते हैं, जैसे The girl is his sister, लड़की उसकी बहन है, who is cooking, जो खाना बना रही है। तो देखिए this is defining relative clause, इसे हम डिफाइनिंग कहते हैं, जिसमें हम कोमा नहीं लगाते और जिसमें कोमा लगा लगा के बताते हैं the girl who is cooking is his sister, वो नॉन डिफाइनिंग रिलेटिव क्लॉज होती है। अब इस वाक्य को समझे, the girl is his sister, लड़की उसकी बहन है। तो ये इस वाक्य से साफ पता चल गया कि अब लड़की के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन क्या मिल रही है, who is cooking, मतलब वो खाना बना रही है, उसकी बहन क्या कर रही है, खाना बना रही है। तो ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है जो who के द्वारा दिया जा रहा है, ठीक है। और who is cooking relative clause है और who relative pronoun है, ओके। अब छोटी सी चीज समझिए, defining relative clause versus not defining relative clause. जिस वाक्य में कोमा का निशान लगाते हैं वो नॉन डिफाइनिंग रिलेटिव क्लॉज होता है, जैसे the girl who is cooking is his sister. जिस वाक्य में कोमा का निशान नहीं लगाते हैं वो डिफाइनिंग रिलेटिव क्लॉज होता है, जो इस प्रकार से बनाया जाता है, the girl is his sister. ये हिज सिस्टर कहाँ पर आ रहा था, ये यहाँ से यहाँ तक, ये लास्ट में आ रहा था। लेकिन डिफाइनिंग क्लॉज में क्या होगा, ये सब्जेक्ट के तुरंत बाद आएगी हेल्पिंग वर्ब, ओके, क्योंकि यहाँ पर हम कोमा का यूज नहीं कर रहे। अब आपको एक बात और जाननी जरूरी है, who के बाद जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो क्या होनी चाहिए, जैसे who is होनी चाहिए या फिर who are या who was या who वर। अब नीचे वाले वाक्य देखिए, जो लड़का यहाँ आ रहा है वो मेरा दोस्त है। The boy who is coming here is my friend, the boy is my friend who is coming here. तो आप दोनों प्रकार से बना सकते हैं। ये who वाली जो क्लॉज है इसे आप बाद में रख सकते हैं, जो यहाँ से यहाँ तक है, ओके। यहाँ पर कोमा नहीं लगा हुआ, यहाँ हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आपने क्या देखा, who के बाद हमने इज का यूज किया, क्यों? क्योंकि हम एक लड़के की बात कर रहे हैं। अब देखिए जो लड़के यहाँ आ रहे हैं वो मेरे दोस्त हैं, the boys who are coming here are my friends, इस प्रकार से बनाए या फिर इस प्रकार से बोल सकते हैं, the boys are my friends who are coming here. तो इतना क्लियर हुआ। Who के बाद हमने आर का यूज क्यों किया, क्योंकि प्लूरल सब्जेक्ट है, बॉयज मतलब एक से अधिक लड़के हैं। इसी प्रकार से आप पास्ट में भी कर सकते हैं, सिंगुलर नाउन के साथ वॉज का यूज करेंगे पास्ट के लिए, और प्लूरल नाउन के साथ मतलब प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आप वर का यूज करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग और भी एग्जाम्पल देख सकते हैं। जो लड़की काम कर रही है वो उसकी गर्लफ्रेंड है, the girl who is working is his girlfriend. ये वो आदमी है जिसने मुझे कल बुलाया था, this is the man who called me yesterday. तो देखिए व्यक्तियों की बात हो रही है तब हम who का यूज कर रहे हैं, ओके। और who का यूज कैसे कर रहे हैं, हम सब्जेक्ट की जगह पर who को रख रहे हैं। इतना क्लियर होना चाहिए आपको। अभी आपको बताऊंगा क्यों मैं ये बता रहा हूँ कि सब्जेक्ट की जगह पर हम who को रख रहे हैं, जो या जिसने के सेंस में, ओके। तो देखिए मेरे पास बहुत से दोस्त हैं जो शिक्षक हैं, I have many friends who are teachers. अब नीचे देखिए, अगर वाक्य में केवल जो हो और किसी व्यक्ति के लिए हो तो हम प्रयोग करते हैं वन who मतलब जो, सिंगुलर पर्सन के लिए those who मतलब जो, प्लूरल के लिए मतलब बहुवचन के लिए। तो देखिए ये एग्जाम्पल है, जो भगवान से प्रार्थना करता है उसे शांति मिलती है। हम सिंगुलर की बात कर रहे हैं, एक की बात कर रहे हैं, ठीक है। One who prays to God finds peace. जो कोशिश करते रहते हैं उन्हें सफलता मिलती है। Those who keep trying get success. Okay, those who मतलब जो कोशिश करते रहते हैं, मतलब एक से ज़्यादा लोगों की बात हो रही है यहाँ पर। वन who मतलब किसी एक व्यक्ति के बारे में आप बोलना चाहते हैं। इसी प्रकार से देखिए, जो ये किताब पढ़ता है वो बेसिक English grammar सीखता है। One who reads this book learns basic English grammar. तो देखिए जो भी ये किताब पढ़ते हैं वो बेसिक English grammar सीखते हैं। Those who read this book learn basic English grammar. जो मेहनत करता है वो सफलता प्राप्त करता है। One who works hard get success. जो मेहनत करते हैं वे सफलता प्राप्त करते हैं। एक से ज्यादा की बात है, those who work hard get success. ठीक है, अब आपने who को समझ लिया कि who का यूज किस प्रकार से हम कर रहे हैं, और अब आप जानेंगे कि whom का यूज किस प्रकार से करना है, जो, जिसे, जिसकी, जिसको के सेंस में। Whom का प्रयोग हम ऑब्जेक्ट के रूप में करते हैं, केवल ऑब्जेक्ट का पता लगाने के लिए करते हैं, ये आप लोगों को पता है, इसलिए हम इसे Relative Pronoun के रूप में भी ऑब्जेक्ट के बारे में ही जानकारी के लिए लगाएंगे। Whom का प्रयोग मानव के लिए ऑब्जेक्ट के रूप में होता है, अर्थात इसके बाद सब्जेक्ट का प्रयोग अवश्य होता है। आप whom की जगह who का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आप who की जगह whom का प्रयोग नहीं कर सकते सब्जेक्ट के बारे में बताने के लिए। जैसे नीचे देखिए, ये वही आदमी है जिसकी मैंने कल मदद की। This is the man whom I helped yesterday. जिस आदमी को मैं सबसे ज्यादा प्यार करता हूँ वो मेरे पापा ही है। The man whom या who किसी का भी यूज कर सकते हैं। I love most is no other than my father. तो आप क्या देख रहे हैं यहाँ पर, देखिए whom या who के बाद एक सब्जेक्ट जरूर आ रहा है, लेकिन अगर ये सब्जेक्ट ना आए तो किसका यूज करेंगे आप? Who, whom का यूज नहीं कर सकते, उसकी जगह आपको who का ही यूज करना पड़ेगा। अब ये वाला सेंटेंस देखिए, जिस लड़की से मैं कल मिला था वो मेरी गर्लफ्रेंड है। The girl whom या who दोनों में से किसी का यूज करेंगे क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट है। Okay, I met yesterday is my girlfriend. इसी प्रकार से देखिए यहाँ पर भी सब्जेक्ट है तो हम यहाँ पर who का भी यूज कर सकते हैं, whom का भी, दोनों का कर सकते हैं। यहाँ पर भी हम who का यूज कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट है इसके बाद।
यहाँ पर भी सब्जेक्ट है, यहाँ पर भी who का यूज हो सकता है। तो इतना तो आप लोग देख ही ले रहे हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि वो वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। देखिए, जो लड़का वहाँ खेल रहा है वो मेरा भाई है। The boy who is playing there is my brother. अब इसमें आप whom नहीं लगा पाएंगे, क्यों? क्योंकि एक वाक्य गलत हो जाएगा। whom के बाद क्या आना चाहिए? एक सब्जेक्ट आना चाहिए जरूर। तो यहाँ तो कोई सब्जेक्ट नहीं, यहाँ तो हेल्पिंग वर्ब है। और whom का यूज कहाँ करना है आपको मैंने बताया था, जहाँ सब्जेक्ट मिसिंग हो। अगर हम इस वाक्य को तोड़े तो देखिए हम इसे इस प्रकार से तोड़ सकते हैं, the boy, okay, उसके बाद इस who को हटा दीजिए यहाँ से मान लीजिए, और सेकंड सेंटेंस बन जाएगा is playing there is my brother, ठीक है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट मिसिंग है, तो सब्जेक्ट की जगह हमने who को रखा, लेकिन हम whom को नहीं रख सकते। तो इतना क्लियर हुआ। अब देखिए which मतलब जो या जिसे, फॉर नॉन लिविंग थिंग्स और एनिमल्स। ये रहा वो सिक्का जो मुझे कल मिला था। Here is the coin which I found yesterday. वो किताब जिसे मैंने कल खरीदी फटी हुई है। The book which I bought yesterday is torn. तो बाकी आप देख सकते हैं, और बाकी आप लोग ये पीडीएफ खरीद सकते हैं अगर चाहे तो। अब देखिए रिलेटिव प्रोनाउन what, दो दो एग्जाम्पल देता हूं सबके। व्हाट का प्रयोग केवल नॉन लिविंग थिंग्स और थॉट्स के लिए किया जाता है। ध्यान रहे जब वाक्य में किसी antecedent का प्रयोग ना हो तब हम व्हाट का प्रयोग करते हैं। अब ये antecedent क्या होता है? जिसका इलाज नहीं किया जा सकता, सहन करना पड़ता है। इस वाक्य में antecedent नहीं है, क्यों? What can not be cured must be endured, ठीक है, जिसका इलाज नहीं किया जा सकता सहना पड़ता है, इसका ये मतलब है। अब देखिए जिस बीमारी का इलाज नहीं हो सकता उसे सहना पड़ता है। इस वाक्य में antecedent है, क्या है? बीमारी। यहाँ क्या है? जिसका इलाज, ठीक है, यहाँ antecedent नहीं है, यहाँ बीमारी है, ठीक है। जिस बीमारी का इलाज और जिसका इलाज, यहाँ बताया ही नहीं गया कि किस चीज़ का इलाज, बस ये बताया गया जिस चीज़ का इलाज, ठीक है, जिसका इलाज। तो देखिए दिस डिसीज, डैट या विच दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। Can not be cured must be endured. वो जो चाहता है खरीदता है, वो जो चाहता है वो खरीदता है। इसमें क्या आप बता सकते हैं antecedent है कि नहीं? नहीं है। देखिए वो क्या चाहता है यहाँ पर नहीं बताया गया, लेकिन हम नाउन एनीथिंग की कल्पना कर सकते हैं। He buys what he wants, ठीक है, वो कुछ तो चाहता है, ऐसा है। मैंने वो सब किया जो मैं तुम्हारे लिए कर सकता था। इस वाक्य में antecedent है, क्या है वो? वो सब, ठीक है। I did all that I can do for you. मैंने किया जो मैं तुम्हारे लिए कर सकता था। इस वाक्य में antecedent नहीं है, मैंने किया। I did what I can do for you. जहां पर antecedent ना हो वहां पर हम व्हाट का यूज करते हैं। तो इतना क्लियर हो रहा है आपको। वो जो कहता है अच्छा है। What he says is good, what he says is good. इसी प्रकार से और भी एग्जाम्पल देख सकते हैं। अब मैं डैट वाले को बताता हूँ आपको। डैट का प्रयोग हम लिविंग नॉन लिविंग दोनों के लिए कर सकते हैं। जैसे यही तो मैं चाहता हूँ, that is what I want. Superlative degree के बाद डैट का प्रयोग करना चाहिए। जैसे ये सबसे अच्छा है जो हमें जरूर करना चाहिए, it is best that we must do. साथ ही साथ कुछ खास शब्द है जैसे all, some, only, none, nothing, much, somebody, everyone, any, anybody. इनके साथ डैट का प्रयोग करना चाहिए। जैसे जो सफल होता है वो हमेशा निष्पक्ष नहीं होता है। All that succeeds is always not fair. यह कुछ भी नहीं है जो दर्शकों का ध्यान आकर्षित कर सके या ध्यान को आकर्षित कर सके। There is nothing here that can attract the audience attention. ठीक है, बाकी आप लोग देख सकते हैं एग्जाम्पल इतना काफ़ी है। अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि रिलेटिव एडवर्ब, दो वाक्यों को जोड़ने का काम करने वाले एडवर्ब को रिलेटिव एडवर्ब कहते हैं, जो है when, where, why and how. I know how to speak English. मैं जानता हूँ कि इंग्लिश कैसे बोले। क्या यहाँ पर किसी नाउन की बात कर रहे हैं हम? कैसे बोले मैं जानता हूँ, या फिर मैं इंग्लिश बोलना जानता हूँ। I don't remember, मुझे याद नहीं है, where I lost my pen. यह किसी व्यक्ति की बात हो रही है क्या? नहीं, मुझे याद नहीं है कि मैंने अपनी कलम कहाँ खो दी है। कहाँ, किसी जगह की बात हो रही है। I know the time, मैं जानता हूँ समय, वो समय मेरे को पता है, व्हेन ही केम हियर, जब वो यहाँ आया था। Tell me about the place, मुझे वो जगह बताइए, वेयर, जहाँ, ही वॉज बॉर्न, जहाँ वो पैदा हुआ। ओके, बाकी आप लोग, बाकी आप लोग एग्जाम्पल देख सकते हैं। I know the reason why he came here, मैं जानता हूँ कि वो यहाँ क्यों आया। ठीक है, ये सभी एडवर्ब है, वो भी कौन से, रिलेटिव एडवर्ब और इंटेरोगेटिव एडवर्ब भी होते हैं ये। अब बाकी अगर आप लोग इसे परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग जाके वहां से परचेस कर सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।